हेलो हेव्यों विल्कम बेती चाहरी जैसा कि मैं आप लोगि लिएे व्यIDEO और मेकप से related वीडियो लेज़े लेकार आती हूं तो आज मैं लेकार के आई हूं आप लोग के लिए रिफिश्ट्रिं मेकप लोगे तो अब तक और मेरे यह सारे वीडियो दोस को लोगों को去 कि जिनलों के लिए ये हैलफWhoL हो सके औरम प्लीज प्लीज मुझे जरूर आप बताईये के आप लोग मोह वीडियो कैसे लगा और मेरी ये ब्राइड आपो कैसे लगी तो जैसा कि सबसे पहले make-up के पहले CTML करना है तो यहाँ पे cleansing हो रहा है और इसकी बाद होगा tuning जैसा कि आप जानते ही हैं तो tuning करना है tuning के बाद moisturizing और उसके बाद primer तो यह सारे खुश को यहाँ पे आपको करना है और उसके बाद ही make-up पे start होता है तो जैसा आज मैं सबसे पहले start कर रही हूँ आई make-up से तो आई make-up जो है वो सबसे important होता है important तो ऐसा सब कुछ होता है लेकिन आई make-up में बहुत important होता है आज कल बहुत जाता ही trend में है तो सबसे पहले मैं light orange color ली हूँ और उसके बाद मैं dark orange ली हूँ जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे उसी crease line के उपर दिया गया है पूरी नीचे तक मैं उसे नहीं spread की हूँ यहाँ पर ली हूँ जेल काजल और जेल काजल का help से में है यहाँ पे लाइनर भी create करी हूँ और शाथ में center में उससे थोड़ा सा blend करूंगे जिससे कि आज मैं जो eye look है वो कुछ different क्रेट कर रही हूँ आप लोग मुझे कॉमेंट करके जरूरू बताएगा कि यह वाला eye look आ इस तरीके से blend कर लेंगे यहाँ पर मैं brush को change की हूँ और blending brush के help से उसे blend कर रही हूँ ने साथ में आपको लेना है maroon color जो भी मैं यहाँ पर eye shadow palette ले रही हूँ वो makeup revolution का है इस तरीके से वहाँ पर आप maroon color ले करके उसे अच्छे से blend करेंगे क्रिज लाइन तक इस तरह से क्या होगा ना कि यहाँ पर light orange dark orange और यह maroon और black का बहुत अच्छा set create हो जाएगा यहाँ पर मैं जो जो color ले हूँ सारे को मैं repeat कर दी हूँ और आप लोगो सब को so भी की हूँ तो इस तरीके से वह पूरे अच्छे से blend होयाता है साथ में आप मैं लें रोज गूल कलर यह रोज गूल कलर को मैं center में apply कर रही हूँ आप लोग यह मुझे जरूर बतायेगा कि यह जो मैं center में apply कि बाद में glitter वो कैसा लगा और without glitter वो कैसा लग रहा था तो इस तरीके से उसे glitter को डालने के बाद उसे अच्छे से mix कर देना है then मैं ले हूँ liquid liner और liquid liner से यहाँ पे मैं liner create कर रही हूँ तो चोटा सा wings निकाली हूँ बहुत लंबा wings ने निकाली हूँ तो इस तरीके से यहाँ पे यह liner create हो गया आप चाहें तो gel liner से भी कर सकते हैं लेकिन gel liner के बाद भी आपको यह liquid liner तो करना ही होगा क्योंकि उससे वह set कर जाता है same यही चीज आप लोग को दूसरे आई में करना है देखे गाइस यहाँ पे अभी जो है दोनों आई में different है एक में matte finish है एक में glitter है आप लोग मुझे यह दोनों मैं दिखा रही हूं ताकि आप मुझे बताएगा कि कौन सा अच्छा लगता है ताकि मैं next time उसी तरह का eyeshadow लेकर के आऊं आप लोग को के लिए तो इस तरह से फिर next palette से मैं ली हूँ यह highlighter के लिए color और उसे brow bone पे दे रही हूं आप देख रहे हैं यहाँ पे मैं सारे कुछ को बहुत ही जूम करके दिखा रही हूं ताकि आप लोग अच्छे से समझ सके इसका जो भी face पे fallout हुआ है उसे आप tissue paper से क्लीन कर लेंगे यहा यहां पे मैं क्रेलान के palette से ली हूँ character जिसी की mouth के round आसपास और eyes के पास मैं जहाँ पिग्मेंटेशन वहां पे डाल रही हूँ और उसे अच्छे से blend कर ली हूँ मैं पहले finger से blend करती हूँ दैन मैं blender से blend करती हूँ तो इस तरह के से मैं यहां पे blend कर ली हूँ दैन मैं आज कर रही हूँ nose contouring आप देखे कि यहां पे जो इनका nose है वो थोड़ा सा जादा है नीचे की तरफ मतलब चारा है तो उसे मैं contouring करके उसे अच्छा सा save देने की कोसिस करी हूँ अगर मुझसे कोई गलती हो जा रही है तो आप मुझे जरूर बताइएगा कि किस तरह से कहां प इस पर set create किया जाता है जो आपको नहीं चाहिए उस एरिये को आप set कर देते हैं ताकि वो खासकर pics में नहीं आता है picture में नहीं आता है यहां पे जो मैं फिर से lips की पास contouring कर रही हूँ चिक्स का वो lips से लगवग दो एक इंच मिस दो अंगुल दो एक इंच थोड़ा सा दूरी से आप इस तरीके से करेंगे जैसे यहां पर मैं की हूँ यहां पर ले ठी हुँ ऑप ले री हूँ फॉंड़ंस फाटं एंसर को मैं दे रही हूँ जो नुस बाटूर को और मशसे पहले और अब प्लेंटा कर सकता है तो इस तरह प्रकेति कंटूरींग अर्या शोड़ देंगे और पहले फाटाने सर वाल एरिया को ही ब्लेंट करें और उसके बाद ही आप कंटूरिंग वाले एरिया को ब्लेंड करेंगे तो इसे क्या होगा एक तो वह मिक्स नहीं होगा दूसरे कि आपके फेस पर ब्लैकनेस नहीं आएगा और बहुत अच्छे से सेट क्रेट करेंगा अगी मैं यह हाफ फेस में ही कर रही हूं और मैं जब भ बहुत सुन्दर से सेट क्रेट होता है कभी-कभी क्या होता है कि बहुत बेगनर्वस करते हो पाची इसा नजर आता है तो यह पो पाची नजर नहीं हुए ह। अब देख सकते हिसं ने इसना भी साइच्छ लगा दी हूं और रहा पर नहीं को इन फॉरले नहीं कर दक नहीं के उपर आपर लिस्ट टो ऑपको तो पता होगे कि हाई अपको बनाना और यह नहीं पता है तो आप जालनीजे़ घी हॏ हाई पॉइंटे मैं और यह लोडर और जय जो हाई पॉइंट्पा उस सारे फे आपको यह सारी फेज़् ऩाणने ना कि इस तरह चलने के बाद थोड़ा से एक मिनिट की रुप झाना है और उसके बाद ही इसे पूरे फेश में मिक्स करते हुए उससे आप रिमॉव करेंगे तो इस तरह से तो इससे मैं यहां पर उससे आप देख रहे हैं किस तरीके से यहां पर सेट कर रही हूं थोड़ा सब प्रेस करकर करके इससे क्या होगा जितने भी लाइन्स वगर अभी रहेंगे न वह सब कुछ सेट कर जाएंगे तो इस तरह से पूरे फेस पर आपको इसे डालके सेट कर देन जो भी कंटूरिंग किया गया है उसे व्राउंजन करेंगे यानि सेट करना है उसे भी तो इस तरह से मैं नोज को आज थोड़ा से नोज पर जादा ध्यान दियूं तो इस तरह से यहां पर इसे मैं सेट कर ले रही हूं साथी चिक बोन्स पर जॉलाइंस पर सभी को से सेट कर ले रही हूं तो इस तरह से यहां पर यह सेट हो जाता है और देन बारी आती है ब्लसर की मिन्स रूज की और देन आते है हाई-लाइटर की गैस आसकल जो है हाई-लाइटर के बिना भी बहुत धूरा-धूरा फेस लगता है खासकल अगर ब्राइड हो तो उन्हें है तो मैं कम ही देती हूं तो इस तरह से मैं यहां पर पहले कंजूरिंग कर ली हूं और अब मैं करनी जा रही हूं ब्लसर को तो यह है मेरा पॉडर ब्लसर जिसे मैं इसके फेस के कॉर्डिंग ली हूं लाइट पिंक है तो इस तरह से में यहां पर ब्लसर लगाते हैं इसम तो चिक बॉन्स पर डालने के साथ है अब थोरा से नोज पे थोरा से चिन पे अपर लिप्स के पास थोर तो रहा पर हलकल कर ब्रस को चला देंगे तो उसे पूरा स्पेस एक सा नजार आता है तो है हाइलाइटिंग के बारे जो कि मैं फैन ब्रस को यूज कर रही हूं और नोज के उपर डाल रही हूं नोज रिस पे अब जल ब्लसर के ऊपर थोड़ा सा इससे डालेंगे इस तरह किसे गया साज मैं बहुत सार इस रिप को इदम जूम करके और इदम नेशर वे में करके आप लोगे लिए वीडियो बना के लाया करो अब आते हैं इसे फिक्स करने के बारी तो इसे मैं प्लम के फिक्सर से फिक्स कर ली हूं और आइस मिकप में कुछ न कुछ तो बाकी रही जाता है लास्ट में जिसे फाइनल टच अप देना होता है तो मैं यहां पे काजल अपलाई कर ली हूं जेलकाजल ही अपलाई की हो और दैन मैं उसे सेम कलर वाले आइसे डुब रस से जिसे मैं उपर अपलाई की थी उसे उससे समज कर ले रहे हूं जब आप इससमज करेंगे ना तो बहुत ही अच्छा लुग देता है और ब्राइड में तो यह एक्दम कम यहां पर इसमज करने के बाद अब आती है लिप की वारे तो गैस लिप्स्टिक तो मेकप का चान है अगर आप लिप्स्टिक नहीं लगाते है नो तो फेस अधूरा-धूरा सा दिखता है ऐसे तो सब कुछ ही इंपॉर्टेंट है लेकिन लिप्स्टिक भी बहुत इंपॉ अप्लाइ कर दिया चा रहा और अब यहां पर मैं आइलेस नहीं हों तो इसे में कर दे रही हूं आयलेस कि से जिससे की वो अच्छा सा वो एक इसमें वेव दिखाई दे और लुवर लेसस को भी नहीं करना है उस पे भी मस्करा को हलका सा प्लाई कर देना है तो गैस यह है फाइनल लुक मेरी आज की ब्राइट का तो आप लोगों को यह ब्राइट मेरी ब्राइट कैसी लगी और यह कैसा लगा यह मुझे कॉमेंट करकी जरूर बताइएगा और आप लोगों क्या क्या कमी लगी यह भी जरूर बताइएगा ताकि मैं सब को दूर कर शकूं और नेक्स वीडियो तक के लिए थेंक यू टेक केर बाइबाय और लाश्टा कर देदे अप लोग वीडियो देखे